आरेने स्कुलकर महुद है दुनिया में एन्वार्मेंट की चर्चा तो लंब अर्शे से होती थी लेकिन पिछले कुछ वर्शों से सामान ने मानवी के जीवन में उसका इंपेक्ट महसूस हो और उसके कारण सब्दूर एन्वार्मेंटिक चिंता का विश्य बना हुआ है और मानवजाद के सामने चलेंज है कि इस समस्या के समाधान के लिए किस प्रकार से रास्ते होजें कि अभी पैरिस में कोप ट्विंटी वन के समय के दुख विश्व के नेताओं ने मिलकर के संकल्प किया उसका तो महत्व है है लेकिन वहां दो महत्व पूर इनिशेटिव नहीं गए एक इनोवेशन की दिशा में काम करना ताकि हम फॉसिल फ्यूल से मुक्तव होकर के एनर्जी में किस प्रकार से आगे भने युएस फ्रांस इंडिया तीनों ने मिलकर के इनिशेटिव लिया है इनोवेशन का बिल गेट फांडेशन भी उसके साथ जुड़ा है इसके एक सकारात्मक प्रणाम भविश्व देखने को मिलेंगे दूसरा महत्व पूर नेड़े वहां हुआ कि दुनिया में करीब 122 देश ऐसे हैं कि जहां 300 दिन से ज्यादा सूरत तपता है सूर्य प्रकास का लाप 300 से ज्यादा इन देशों को 300 दिन से ज्यादा मिलता है भारत के इनिशेटिव से उन देशों का एक संगठन हुआ है और उस संगठन का हेटक्वाडर भारत में रहने वाला है और सूर्य उर्जा का उप्योग भविश्य में कैसे किया जाए उस पर ये देश मिलकर के काम करने वाले हैं मेकिन इंडिया का हमारा जो इनिशेटिव है उसमें आज एक नया नजराना ये दुनिया को भी काम आने वाला है क्योंकि बैटरी के नए प्रकार से रचना कैसे हो बैटरी के लाइप कैसी ज़्यादा हो और बैटरी कॉसिफेक्टिव कैसे हो इस पर रिसर्च हुआ है और उसका नतीजा है कि कुरानी बस में थोड़ा सा खर्च करके अभी आपने देखा होगा बस चल रही थी लेकिन आवाज कहीं नहीं आ रही थी अगर बस चालू करें तो पता चलेगा कि चालू है अभी तो उसकी जरासी भी आवाज नहीं है और पॉलिशन का तो उसको कोई अवसर ही नहीं है अभी तो सामसाथ लोगों को इसका लाब मिलेगा लेकिन अगर स्टार्ट अप इंडिया स्टेंड अप इंडिया में अगर नई पीडी के लोग इस बैटरी बनाने के काम में आएंगे आगे तो बहुत तेजी से हम हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टेम है उसमें इस नई रचना को ला सकते हैं हमारे नितीन जी को इन विश्व सकते हुए कैसे आगे बढ़ा जाए उसमें सफल प्रयास किया है मैं उनको बढ़ाई देता हूं और अधर्णियस मित्रा जी उनने समस्द की गतिविद्यों को समस्द के सदन के कायरकाल के सिवाए भी कुछ ने-कुछ नयापन देने का प्रयास किया है उसमें एक नया नज जूड रहा है उनको भी बढ़ाई धन्यवाद